नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज चर्चा कर रहा हूँ 30 सितंबर को एक ज, हुए जजमेंट की जो माननीय Supreme Court ने दिया है। उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर का एक गांव है टिटोरा। वहाँ पर एक गरीब परिवार रहता है, कहिए कृषक मजदूर परिवार, राजेंद्र कुमार। उनका जो सबसे छोटा पुत्र है अतुल, अतुल ने जेईई एडवांस पास किया और उनको अपनी कैटेगरी में 1400 के आसपास रैंक मिला। उनको आईआईटी DHANBAD अलॉट हुआ। 24 जून तक उनको साढ़े सत्रह हज़ार रुपया जमा करना था। वो रिश्तेदारों से, ग्रामीणों से उनके पिता रुपया जमा कर रहे थे। उसमें कुछ मिनटों का विलंब हो गया ऑनलाइन फी जमा करने में। परिणाम यह हुआ कि आईआईटी ने उनका एडमिशन रद्द कर दिया। मरता क्या ना करता, वो परिवार कोर्ट की शरण में गया। आयोग में भी उस परिवार ने आवेदन दिया और ये देख इस मामले की जब सुनवाई हुई तो आईआईटी की ओर से विरोध किया गया कि उसको सफिशिएंट टाइम था उस बच्चे को, लेकिन फी नहीं जमा हुई, इसीलिए उनको उनका एडमिशन नहीं होना चाहिए। इस ग्राउंड पर विरोध किया गया। लेकिन ऑनरेबल Supreme Court निश्चित तौर पर पूरे देश के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण संदेश दे गया। उन्होंने उस बच्चे के की योग्यता को देखते हुए, इस देश के भविष्य को देखते हुए, और इस तरह से अन्य जो आईआईटी होंगे, एम्स होंगे, आईआईएम होंगे, ऐसी जो बड़ी बड़ी संस्थाएं हैं, इंपॉर्टेंट संस्थाएं, वे भी आगे से टेक्निकल ग्राउंड पर इस तरह से एडमिशन को रोकने का काम नहीं करेगी। आज मैंने देखा अखबार में कि उत्तर प्रदेश सरकार ने स्कॉलरशिप से उनकी हर तरह की फ़ी जो चार वर्ष की होगी उसकी भरपाई करने का आदि निर्णय लिया गया है, लिया है। मैं अनुरोध करूंगा न केवल उत्तर प्रदेश सरकार से वरन देश के सभी राज्य सरकारों से कि जो बच्चे या उनका परिवार, जैसे ये गरीबी रेखा के नीचे का परिवार है, कृषक मजदूर के पुत्र हैं ये, ऐसे बच्चों के लिए चाहे वो किसी भी जाति को, उनके लिए विशेष व्यवस्था होनी चाहिए कि वो जेईई कंप्लीट करने के बाद या जो नीट है वैसी तरह की परीक्षाएं, कैट है, परीक्षा पास करने के बाद एडमिशन से वंचित ना हो। ऑनरेबल Supreme Court ने जो ऑर्डर पास किया है वो आंख खोलने वाला है, जो हर इंस्टीट्यूशंस को ध्यान रखना चाहिए आगे आने वाले दिनों के लिए।
मैं एक इंपॉर्टेंट पारा को पढ़ रहा हूं। We are affirmatively of the view that a talented student like the petitioner should not be left in the lurch. The power of the court under Article 142 of the Constitution to do complete justice is to address such situations. 142 article जो है हम लोग जानते हैं कि ये हायर जुडिशियरी को ये अधिकार देता है कि नियमों कानूनों सभी से परे होकर वो कोई भी आदेश ऐसी इमरजेंसी में दे सकता है। आप जैसा कि जानते होंगे कि अयोध्या विवाद में भी जो फैसला हुआ है उसमें भी 142 आर्टिकल का उपयोग हुआ। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय।